हैलो फ्रेंड्स वेलकम टू चोलबोस किचिन आज हम लोग बनाएंगे पिठा आपनी चावल के आठा का पिठा तो बहुत सुना होगा पर आठ में गेहूं के आठा का पिठा बनाने जा रही हूं जो बहुत सिंपल है और उतना ही टेस्टी लगता है तो चलिये देख लेते म मैंने चना दाल को दो से तीन गंटे तक भीगो के रख दिया था उसके बाद चननी में छान लिया चाननी के बाद मैंने इसे 10 में छोड़ दिया ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए क्योंकि हमें स्टफिंग बिल्कुल ड्राय चाहिए और तो कप दाल के इसाब से मैं मैंने तीन कप आठा लिया है क्योंकि हमें डो इसका थोरा मोटा चलिए क्योंकि हम लोग इसे पानी में बॉयल करने वाले हैं मैंने हरी मिर्ट चार से पांच लिया इसे ग्रेट कर लिया है अद्रका एक इंच का टुक्रा लिया है इसे भी मैंने ग्रेट कर लिया है मैंने लाल मिल्च पॉड़र वन फोट लिया है और फ्रेस धन्या पत्ता लिया है मैंने कुछ चलिए सबसे पहले हम लोग तयार करेंगे लोग तयार करेंगे लिए इसमें नमक डालेंगे आदा चमट मिक्स कर देंगे और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर ही इसका डूल यह डीस मेरी मदाईनों ने सिखाया था मुझे उन्होंने जब पहले बड़ बताया तो मुझे थोड़ा अटपटा लगा क्योंकि जेनरली तो चावल की आट़ा का ही पिट्टा होता है पर मैंने इससे टेस्ट किया तो मुझे इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगा उसके बाद मैंने खुछ से ट्राई किया तो मुझे लगा कि यह रेशिपी आप लोग के साथ भी शेयर करना चाहिए यह बहुत डिफ्रेंट है और बहुत टेस्टी है हम लोगा डो तैयार हो चुका है बिल्कुल ऐसा ही डो चाहिए गिला बिल्कुल ही चाहिए हमने चलते स्ट् इसे में डालेंगे है हमें इसे दरदरा पीसने इसका पेस्ट बिल्कुल नहीं बनाना है और इसमें पानी बिल्कुल ही डालना है तो चलिए इसको दरदरा पीस लेते हैं मैंने इसे दरदरा पीस लिया है अगर इसमें चैना का दाल दिखता भी है तो कोई बात नहीं है इस पेस्ट बिल्कुल नहीं बनाना है, यह देखिए हो चुका है, बिल्कुल जाना के दाल को दरदरा पीस लिए हमें इसमें बाकी का सिप्राल दूंगी नमक स्वादा नुशार क्योंकि हमने नमक डाला है, मिक्स कर देंगे अब मैं इस पर धनिया पता डालोंगी इसे बिल्कुल बारी कर लेना है, इसे मिक्स कर दोंगी अब देख सकते हैं, हमनों का स्ट्रफिंग बिल्कुल ऐसा होना चाहिए हमनों का स्ट्रफिंग तैयार है, डो भी तैयार है, तो चलिए अब इसमें बढ़ना शुरू करते हैं तो राटा लेंगे से अच्छे से गोल करेंगे मैंने इधर थोड़ा सा गयों काटा लिया है, इसमें ऐसे मिक्स मिलाएंगे और इसे बेलेंगे, इसे मोटा ही रखना है, पतला निकरना है बिल्कुल इतना ही चाहिए, आप देख सकते हैं, ज्यादा मोटा भी नहीं रखना है, और ज्यादा पतला भी नहीं रखना है, बिल्कुल ऐसा ही चाहिए, इतना ही मोटा चाहिए अब मैं मुझे गोल चाहिए, इसलिए में इसका टोरी की रख से, इसे कट करूंगी, इसे दबा दोंगी मैंने इसे काट लिया है, अब मैं इसे में स्टफिंग बढ़ूंगी इसे इसे दबा देंगे, शेप में रहेंगे, इसे अच्छे से दबाते हैं भी चारों तरफ से सील कर देंगे इसे दबा देंगे, इसे ऐसे से देंगे, मुथकोल ऐसा आलोत को चालेक, बीट हicionaa कम करने हूंसा था जाना थे जा difूरीक हूं मैंने पानी चगा दीया ही अब बस बॉइला नहीं का बेट करही हूं जैसे बॉयल हे दा एकर के पिट्ठा को डाल दोगी पानी बिल्कुल होना चाहिए ठंडा बिल्कुल नहीं होना चाहिए पानी में पॉयल आ चुका है अब में पिट्ठा बडालोंगी इसमें अ अ मैंने साड़े पिट्टे को इसमें रख दिया है अब इसे 5-7 मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाना है इसमें बॉयल आ चुका है बॉयल आने के बाद ये उपर उठ के चलाया है पर हमें इसे पकाना है इसलिए लक्री का ऐसा कुछ लेना पड़ेगा इस्टेल का योज नहीं किज में फाल ने संब्सकंए ये तो क्या होगा कि यप फट जायेगा और इस अल की हातों से पलट के पलट गोट अगर आप इसे अच्छे से नहीं करेंगे तो ये पानी में जानी के बाद ये फट जाता है और पानी इसमें अंदर चला जाता है मैंने इसे 10 मिट पकाया है ये वो चुका है आफ करेंगे मैं इसे किकर निकाल दूगी इस टाइप के छहनी में निकालोंगे तक इसका एक्स्ट्रा पानी नीचे चला जाए अपी देख सकते हैं एक भी नी इसका मुग खुलाया है इसे अच्छे से सील किया था इसे निकाल द पानी से थोड़ा वाश कर दो में ताक इसका भूकिन बंद हो जाए और देड़े देड़े गिराना है नहीं तो ये फट जाएगा अब हम इसे ठंडा होनी के लिए छोड़ देंगे लोका पिठा तैयार हो चुका है मैंने इसे एक गंटा के लिए छोड़ दिया था ये अगर आप इसे अभी नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसे दो से तीन दिन तक फ्रीट में रख सकते हैं ये बिल्कुल कड़ाब नहीं होता है टेस्ट में कोई चेंज नहीं आता है और उसके बात दो से तीन दिन बाद जब आप निकालेंगे तो उसे कैसे खाना है मैं वो नहीं और मैंने इधर तेल अल्रेडी पहले से चड़ाया हुआ यह अल्का सा गड़म हो चुका है अब हम लोग इससे सेल फ्राइ करेंगे उन्हों फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे और तब तक पकाएंगे जब तक यह लाइट ब्राउड ना हो जाए दोनों तरफ से पलेट पलेट के पकाएंगे मैंने इसे गोल्डन ब्राउड कर लिया इससे ज्यादा पकाने की जरूत नहीं है अब हमनों इससे सर्ट करेंगे अब इससे हरी चेटनी टॉमटर सॉस के साथ खा सकते हैं मैंने इससे सर्ट कर लिया है अब यह कानी के लिए बिल्कुल तयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए झाल को जाँ हो तो मेरे चैनल को लिए अधको कीजिए पसंद आई हो लिए और मेरे चैनल को लिए खा सकते हैं